jasus king की ना जबान ज़्यादा ही चलती है, इसको चीज़ें पता नहीं होती पर अपने आप को ना बहुत ज़्यादा कुछ फन्ने खा समझता है कि मैं ये हूँ मैं वो हूँ। और इसके फालतू बोलने की आदत है ना, इसको किस दिन लेके डूबेगी, जो कि है तेरह तारीख को।
हेलो दोस्तों, की हाल चाल आप सभी के। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे elvish yadav के बारे में। क्या दोस्तों elvish yadav सच में एक्सपोज हो चुके हैं? इस वीडियो में आइए जानते हैं। तो दोस्तों जैसा कि आपको बता दूं कि हाल ही में एंटरटेनमेंट क्रिकेट लीग स्टार्ट होने वाला है, जो कि तेरह सितंबर से शुरू होने वाला है, जिसमें आपको बता दूं कि बहुत सारी यूट्यूबर्स के अपनी क्रिकेट टीम है। जैसा कि आपको बता दूं कि इसमें fukra insaan, elvish yadav, मुनव्वर फारूकी, सोनू शर्मा, हर्ष बेनीवाल, अनुराग द्विवेदी और भी बहुत सारे यूट्यूबर्स की टीम है। और आपको बता दूं कि पहला मैच होगा बेंगलुरु बैचलर और हरियाणवी हंटर्स के बीच में। आपको बता दूं कि बेंगलुरु बैचलर्स यानी कि fukra insaan की टीम और हरियाणवी हंटर्स यानी कि elvish yadav की टीम है। अब इसमें कंट्रोवर्सी यह हो गई है दोस्तों कि हाल ही में एंटरटेनमेंट क्रिकेट लीग का एक इवेंट था, जहां पर अनाउंस किया जाता है हर टीम्स के प्लेयर के बारे में। fukra insaan की टीम में एक प्लेयर है जिसका नाम है लोकेश मीना, और लोकेश मीना ने कल एक स्टोरी पोस्ट करके बताया है कि एल्विश ने उन्हें मैसेज किया है। उन्हें मैसेज करके elvish yadav ने कहा है कि भाई नंबर भेजो। बात यहाँ तक तो सब नॉर्मल थी, लेकिन अब इसी स्क्रीनशॉट को दोबारा से शेयर करते हुए एक इन्फ्लुएंसर है jasus king, उन्होंने ट्वीट किया कि मैच तो अभी शुरू भी नहीं हुआ, सेटिंग पहले से ही चल रही है, हमारी टीम के बंदे को अपनी टीम में लेने की तैयारी यह तरीका मुझे अच्छा लगा। इसका मतलब है कि jasus king ने elvish yadav पर सीधा सीधा एलिगेशन लगाया है कि elvish yadav ने लोकेश मीना को मैसेज इसलिए किया ताकि वह उन्हें अपनी टीम में ले सके। दोस्तों जो कि काफ़ी बड़ा एलिगेशन है। इस पर फिलहाल अभी तक जब मैं वीडियो बना रहा हूं तब तक एल्विश का तो कोई रिप्लाई नहीं आया है, लेकिन उनके दोस्त लक्ष्य का जरूर इस पर रिप्लाई आया है। लक्ष्य बोलते हैं कि असली डर तो तेरी आंखों में तेरह तारीख को दिखेगा।
jasus king की ना जबान ज़्यादा ही चलती है, इसको चीज़ें पता नहीं होती पर अपने आप को ना बहुत ज़्यादा कुछ फन्ने खा समझता है कि मैं ये हूँ मैं वो हूँ। और इसके फालतू बोलने की आदत है ना, इसको किस दिन लेके डूबेगी।
और दोस्तों आपको बता दूं कि एल्विश के फ्रेंड लक्ष्य ने इस पर अपनी वीडियो भी अपलोड की है, जिसका टाइटल थंबनेल है कि last warning to jasus king, जिसमें वह कहते हैं कि jasus king की जबान बहुत ज़्यादा चलती है, इसको कोई चीज़ सही से पता नहीं रहती है, पर अपने आप को यह बहुत ज़्यादा समझता है और इसकी यह ज़्यादा बोलने वाली आदत एक दिन इसको ले डूबेगी और वह दिन होगा तेरह तारीख का। दोस्तों आप लोग भी लक्ष्य की यह वीडियो देखिए।
jasus king की ना जबान ज़्यादा ही चलती है, इसको चीज़ें पता नहीं होती पर अपने आप को ना बहुत ज़्यादा कुछ फन्ने खा समझता है कि मैं ये हूँ मैं वो हूँ। और इसके फालतू बोलने की आदत है ना, इसको किस दिन लेके डूबेगी, जो कि है तेरह तारीख को।
अब इसमें देखना यह है कि एल्विश का रिप्लाई क्या रहता है। क्या सच में elvish yadav एक्सपोज हो गए हैं या फिर elvish yadav पर लगा यह एलिगेशन झूठा साबित होता है। दोस्तों आपकी इस पर क्या राय है, आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। क्या elvish yadav सच में ऐसा कर सकते हैं और यह करना सही होगा या गलत? आप अपनी राय कमेंट में हमें दीजिए। और दोस्तों इसी तरीके की और भी वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल Trigger Newz को Subscribe करना ना भूलें। तो दोस्तों मिलता हूं किसी और वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। धन्यवाद।